जय माता की दोस्तों, कैसे हो आप सब? दोस्तों, आप सभी का हार्दिक स्वागत है Mahakali Bhagat Gyan यूट्यूब चैनल में। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आप सभी भक्तों को बताने वाली हूँ 24 मार्च होली के दिन माता काली के इस मंत्र का जाप करें। मात्र 30 मिनट में मंत्र सिद्ध होंगे आपके, जब आप इस तरीके से ऐसे जाप करोगे जैसे मैं आपको वीडियो के माध्यम से बताने वाली हूँ। तो भक्तों, बिल्कुल सिंपल तरीका है, कोई कठिनाई नहीं है। आप बिल्कुल आसानी से 30 मिनट का समय निकाल के, यानी आधा घंटा, आप माता काली के पाँच या छः सात मंत्र को एक बार में ही सिद्ध कर सकते हो। और ये जो मौका है सिर्फ होली का ही है। कभी-कभी जब फेस्टिवल आते हैं यानी त्यौहार आते हैं तो क्या होता है, जैसे बड़े-बड़े होते हैं दिवाली, होली, तो इन त्योहारों पर हम माँ काली के या फिर अनेक देवी देवताओं के मंत्र को सिद्ध कर लेते हैं। नहीं तो देखिए, हमें मंत्र सिद्ध करने के लिए इकतालीस दिन लगते हैं पूरे। इकतालीस दिन हम एक मंत्र को सिद्ध कर पाते हैं इकतालीस दिन में। और जब कोई त्यौहार आता है तो हम एक दिन में ही और मात्र तीस मिनट में ही एक मंत्र को सिद्ध कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैं आपको इस वीडियो में ये बताने वाली हूँ, चौबीस मार्च की छोटी होली है और छोटी होली पर ही आपको माता काली के जो मेन मेन मंत्र है, जो आप लोगों को पहले से याद है, जो आप अपनी पूजा में जपते हैं, वही मंत्र आप लोगों को तीस मिनट का समय निकाल के कैसे भी करके उन मंत्रों को आपको जपना है। और एक ही दिन में आपके ढेर सारे मंत्र सिद्ध हो जाएंगे, चाहे वो काली माता के हों, भोले बाबा के हों, किसी भी देवी देवता के हों। तो ये मंत्र सिद्ध करने का आप लोगों के लिए एक सुनहरा मौका आया है। इसको बिल्कुल खाली हाथ मतलब जाने मत देना इस मौके को जीवन में भी। अगर ये दोबारा चले गया तो फिर आपका नेक्स्ट साल रह जाएगा। और बाकी मंत्र कभी भी हम सिद्ध करते हैं एक दिन में तो हम ग्रहण पे करते हैं और त्योहारों पे करते हैं। नहीं तो अगर हम मंत्र इन चीज़ों से अलग करेंगे तो हमें इकतालीस दिन लगते हैं एक मंत्र को सिद्ध करने में। तो अब आप सोचो कि इकतालीस दिन ज़्यादा है या फिर तीस मिनट ज़्यादा है। तो चलिए भक्तों, मैं आप सभी को पूरी जानकारी के साथ इस वीडियो में बताऊंगी। पर बताने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट आपसे करना चाहती हूँ। अगर आप Mahakali Bhagat Gyan यूट्यूब चैनल पे नए आए हो तो चैनल को जल्दी से subscribe to like share comment ज़रूर कर लेना। बेल आइकन को ऑल पे सेट कर लेना ताकि हमारी जो भी न्यू वीडियो आए उसकी नोटिफिकेशन सबसे पहले आप सभी भक्तों के पास पहुँचे। तो ये जो मैं आज आपको मौका बताने जा रही हूँ, अभी काफ़ी टाइम है होली का, ठीक है। आज दस तारीख है, ओनली आपके पास कितने दिन बाकी हैं? तेरह दिन।
तेरह दिन आपके पास बाकी हैं। तेरह दिन आप कोई भी मंत्र को सही से याद कर लो, अपने दिमाग में, मन में बैठा लो और उस मंत्र को दो मिनट में आप सिद्ध कर सकते हो और उस मंत्र से आप जैसा मर्जी कार्य करा सकते हो जब आपका मंत्र सिद्ध हो जाएगा। मैं आपको माँ काली के तीन मंत्र बताऊंगी जो आपको सिद्ध करने हैं, ठीक है। और जो जो आपके पास मंत्र हैं माता काली के, आप उनको भी सिद्ध कर सकते हो तीस मिनट का समय निकाल के। तो आपको करना क्या है, जैसे कि चौबीस मार्च की छोटी होली है और पच्चीस मार्च की बड़ी होली है, ठीक है। तो आपको होली की रात यानी आठ बजे करीब रात को माँ काली के मंत्रों को लिख के रख लेना है। जो जो आप मंत्र सिद्ध करना चाहते हैं उन मंत्र को आप एक पर्चे पे लिख लेना ताकि आपको अच्छे से याद हो और आप उनको सिद्ध कर सको। उनको लिखने के बाद आपको करना क्या है, करेक्ट आठ बजे रात को आपको धरती पर साफ़ सुथरा आसन बिछाना है। आसन बिछा के उस पर बैठ के अपने पास में सीधे हाथ की तरफ दो अगरबत्ती लगाना मंत्र के नाम की और माँ काली के नाम की। अगर आप माता काली के मंत्रों को सिद्ध करना चाहोगे तो। अगर आप अन्य देवी देवता के मंत्र को सिद्ध करना चाहते हो तो आप उनका नाम लोगे, ठीक है। तो इस तरह से आप लोगों को इस कार्य को करना है। और जब आप इस मंत्र को सिद्ध करोगे, दो अगरबत्ती लगा के तुरंत आपको एक एक मंत्र को, जैसे मान लो आप तीन चार मंत्र एक बार में सिद्ध करना चाह रहे हो तो आपको इकतालीस इकतालीस बार मंत्रों को बोलना पड़ेगा। इकतालीस इकतालीस बार बोलते ही आपके मंत्र तुरंत सिद्ध होते रहेंगे। अब जैसे ही आपके मंत्र सिद्ध होते रहेंगे तो आप लोगों को क्या करना है, जब बाद में होली के दूसरे तीसरे दिन आपको उनका इस्तेमाल करना है। जैसे मान लो आपने झाड़े का मंत्र सिद्ध करा है तो अगर आप किसी बीमार व्यक्ति पे झाड़ा मारोगे तो वो उसी वक्त ठीक हो जाएगा। अगर मान लो आपने अपने कार्यों के लिए कोई मंत्र सिद्ध करा है तो आप अपने कार्यों के लिए उस मंत्र को तीन बार अपने घर के मंदिर में बोलोगे तो आपके कार्य भी सिद्ध होने लगेंगे, ठीक है। और मंत्र मैं बता रही हूँ, पहला ओम क्रीम कालिकाय नमः और दूसरा ओम जयंती मंगला काली भद्रकाली कपालिनी दुर्गा क्षमा शिवा धात्री स्वाहा सुधा नमोस्तुते। तीसरा ओम काली महाकाली काली के परमेश्वरी सर्व आनंद करे देवी नारायणी नमोस्तुते। ये तीन मंत्र है। इनमें से जो भी आपको सही लग रहा है, अच्छा लग रहा है, बोलने में आसानी हो रही है, वही मंत्र आप माँ काली का होली के दिन सिद्ध कर लो। ये मौका आपके लिए बहुत अच्छा आया हुआ है। तो चलिए भक्तों, मैंने आपको अच्छे से समझा दिया है। अब हम आपसे फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए जय माँ काली, हर हर महादेव, माता काली, बाबा भोलेनाथ आप सभी की सारी मनोकामना पूरी करें।